Hello friends, good morning, Radhe Radhe. तो कैसे आप लोग? उम्मीद है स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपनी दुनिया में स्वस्थ मस्त होंगे। तो देखिए, आज जो माता जी आई थी उनका 5 दिन 7 दिन का विधि होता है, जो आज पाँच, 5 दिन पूरा हो गया है बुधवार को। तो सुबह के हो रहे 5:30 और यहाँ पे पूजे की तैयारी हो रही है। पूजा का जो बर्तन रहता है उसको धो लूँगी पहले, और धो के पानी अभी नहीं आया है तो जो मैं पहले से पानी स्टॉक करके रखी रहती हूँ, जो छूती नहीं हूँ, उसमें से पीते नहीं हैं, सुबह के लिए ही रखी रहती हूँ। और यहाँ पे जो सुबह शाम पानी रखा जाता है उनके शीतलता के लिए मैं पिछले वीडियो में बताई थी, वो यहाँ पे रख रही हूँ, क्योंकि जब तक तेल नहीं चढ़ाई हूँ तब तक ये सब करना पड़ेगा पहले जैसे। उसके बाद जब तेल चढ़ जाएगा तो खाने पीने में जो पहले जैसे है वो सब, और तेल लगा सकते हो, बिंदी ये सब हम लोग कर सकते हैं। अब 5 दिन तक कुछ नहीं किए थे। तो पूजा हो गई है और सृष्टि सोई है, तो मैं यहाँ से ही खड़ी खड़ी उसको धूप अगरबत्ती कर दूँगी। और यहाँ पे हवा बहुत चल रहा है तो इसका आवाज़ थोड़ा वीडियो में आएगा। और हमारी पूजा हो गई है। यहाँ पे अंधेरा ही रहता है मंदिर में, लाइट है पर यहाँ से दिखता नहीं है। और पूजा हो गया है, सृष्टि के पापा भी आ गए मंदिर से, और जो जो चाहिए होता है सामान तेल चढ़ाने के लिए वो सब आ गया है। मीठा, बतासा, तेल, करुआ तेल है। और सृष्टि को भी देहात सब नए कपड़े, नए मतलब कि धुला हुआ कोई भी पहन के, और तब उसको बिठाएंगे यहाँ पे। और मीठा देखिए कितना अच्छा है, मोदक के रूप में जो गणपति जी को चढ़ता है मोदक, उसके सेब में मीठा यहाँ पे मिलता है छोटा-छोटा। तो इसमें लगता है मीठा, बतासा और फूल, ओढ़ौल के फूल, जो ओढ़ौल का फूल यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो गेंदा का फूल तो मेरे छत में ही गमला में लगा था, तो वही नोच तोड़ के रख ली हूँ। और यहाँ पे तेल से 7 बार में कर दूँगी ताकि इस पे सिंदूर लग लग सके। और यही होता है तेल चढ़ने का, यहाँ से तेल छू सकते हैं, तेल लगा सकते हैं। तो इसी पे सिंदूर का भी मैं कर रही हूँ ठोक। और इस वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। आज लास्ट दिन का इसमें जो जो विधि वो सब है, तो इसमें आप लोगों को भी पता चल जाएगा। भगवान न करे जो जैसे है वो सब ठीक रहे, माता जी बस दूर से ही उधर से आशीर्वाद दे सबको। तो हमारे घर आई थी तो हम लोग अच्छे से उनका स्वागत किए। अब बस प्रणाम करती हूँ उनको कि बस अब इतना तक ही रहने दे।
तो धूप अगरबत्ती जल गया है और यहाँ पे सृष्टि बैठी है। उसको लग रहा है कि कब मैं छू लूँ ये सब बतासा देख रही है। और इसमें हम लोगों को कुछ पता नहीं था तो मम्मी को कोमल वीडियो कॉल लगाई थी और उनसे पूछ पूछ के पूछ पूछ के हम लोग कर रहे थे। तो प्लीज़ आप लोग पूरा देखिएगा वीडियो को। और क्लियर नहीं आ रहा है, हाथ इसमें रखा गया तो देखिए जो मेरे गमले में फूल लगा था वो मैं फूल तोड़ ली हूँ। दो ही फूल था छोटा छोटा उसी में कैसे भी एडजस्ट करके अपने तो करते ही एडजस्ट, भगवान को भी एडजस्ट करा रही हूँ मैं, क्या करूँ, फूल यहाँ पे मिलता नहीं है। तो हो गया है। और आप लोग देख सकते हैं कि कैसे इनका पूजा किया जाता है। आँगन को पूरा पोंछ दी थी। ये सब जो होता है वो सब फूल ये सब मिट्टी, जो मिट्टी वाला जगह होता है उसको खोद के उसी में रख दिया जाता है, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ है नहीं। तो हम लोग इसको ऐसे छोड़ देंगे, सुबह होके इसको पोंछूँगी मैं ताकि लात ना लगे सिंदूर पे। और सब यहाँ पे कंप्लीट हो गया है तो मैं उस रख के मैं सृष्टि कोमल सब जन उनको प्रणाम करेंगे। प्रणाम करके जो कटोरी में मैं तेल निकाल के रखी थी उसको सृष्टि को पहले लगाऊँगी, उससे पहले ये खोइचा हम दोनों जन ले लेंगे। देखिए वहीं से जो मैं प्रसाद रखी थी वही खोइचा उठा के रखूँगी। पहले कोमल को दे दूँगी ताकि वो लेके सृष्टि को लेके प्रणाम कर सके। और यहाँ पे मैं मम्मी से बात भी कर रही हूँ, कैमरा वीडियो कॉल सामने चल रहा है तो यहाँ से बात भी हो रही है और यहाँ का प्रोसेस भी चालू है ये सब। और अब मैं भी खोइचा ले लूँगी। वही बतासा चावल मीठा जो मैं रखी थी वही सब है। खाली खोइचे माँ माँ भगवती को प्रणाम नहीं करते हैं, इसके लिए खोइचा लेके तब प्रणाम किया जाता है उनको। थोड़ा थोड़ा इधर उधर हुआ है क्योंकि मुझे पता नहीं था इसके वजह से। तो मम्मी सब जैसे जैसे बता रही थी, आपको पता तो है कि सामने से जो बताते हैं वो और फ़ोन पे जो होता है वो थोड़ा थोड़ा अलग हो ही जाता है। पर कैसे भी करके हो गया, सब कुछ बहुत अच्छे से संपन्न हो गया। माता जी अपने घर चली गई, सृष्टि एकदम स्वस्थ है अब। और इसका मुंह जो सूजा सूजा था हल्का सा वो भी अब ठीक है।
और सृष्टि का आज 5din हो गया। एक दिन जो मैं पहले जो माता जी हुई थी उनके आने से पहले जो मैं चोटी की थी वही चोटी है। और चोटी में बेचारी की इतने धूल जम गए हैं क्योंकि उसको खोल नहीं सकती थी, खोलती तो आँख पे उसके गिरता रहता है बाल, इसके लिए बाल बंधा ही रह गया। और उसके रबड़ के नीचे जो धूल बैठ गया है पूछो नहीं। तो मैं तेल लगा दी हूँ अब, और अब ठोप कर दूँगी ताकि अब से सब जन तेल लगा सकते हैं, हम लोग गौरी पूज सकते हैं, सिंदूर लगा सकते हैं। अब तक 5din में हम लोग सिंदूर भी नहीं लगाए थे, 4 दिन तक ना तेल ना सिंदूर, वो भी आपने देखा ही होगा। और यहाँ पे मम्मी से बातचीत मेरी चालू है। देखिए अब तेल लगाऊंगी, सृष्टि को लगा दी थी तो पूछी मम्मी से कि मम्मी अब यही तेल हम लोग लगा के स्टार्ट करेंगे और कोई तेल लगाना, तो बोले कि हाँ। तो वैसे ही कर रहे हैं, मम्मी कोमल को लगा रही हूँ, फिर थोड़ा सा मैं भी लगा लूँगी। घर में वही तेल सबको थोड़ा थोड़ा लगा के फिर अपना जो तेल मन है वो लगाते रहो। जो विधि है वो विधि हम लोग कर रहे हैं। और अब यहीं पे सिंदूर ये सब भी लगा लेंगे। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा पर इसमें आप लोग को सब पता चलेगा, तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, देखिएगा पूरा। कोमल भी कुछ पूछ रही है, पता नहीं प्रणाम कर रही है मुझे। और सुबह जो मैं हम लोग फ़ोन, ऐसे तो घर में जब माता जी आती हैं तो किसी से भी बात करो फ़ोन पे तो उनको प्रणाम नहीं किया जाता है। तो आज याद था तो मैं भी प्रणाम नहीं की थी। सुबह मम्मी से पूछना था जो, तो मम्मी बताई, लेकिन प्रणाम नहीं किए थे हम लोग। तो अभी बात हो रही थी तो ये सब पूजा हो गया, उसके बाद हम लोग प्रणाम भी उनको किए। और उधर का सब ख़त्म होते ही हम लोग आगे यहाँ पे एक बढ़िया बप्पा हैं, जो गुजरात में माता जी आती हैं तो उनको बढ़िया बप्पा बोलते हैं। तो बढ़िया बप्पा के मंदिर हम लोग आए हैं। यहाँ पे सिर्फ नारियल फोड़ा जाता है, <coughs> धूप अगरबत्ती प्रसाद ये सब चढ़ाया जाता है। तो नारियल लिए हम लोग और कोमल फोड़ रही है। ये लो फूटा आधा, थोड़ा सा फूटा। और यहाँ पे आ जाएगी उसका पानी चढ़ाने। ये बढ़िया बप्पा है, दर्शन कीजिए आप लोग, प्रणाम कीजिए।
जो जो ये वीडियो देख रहे हैं, सबको भगवान आशीर्वाद दे। मैंने यहाँ पे सृष्टि को ठंड लग रही थी तो मैं आंचल से ढकी हुई थी उसको, क्योंकि रोड था और बहुत गाड़ी, बाइक ये सब जा रही थी तो उसका हवा आ रहा था बहुत। यहाँ पे दोपहर हो गई है तो <clears throat> गला बैठ गया, थोड़ा सा खांसी हो गया। चना रखा तो वो चना मैं छुड़ा लेती हूँ, आधा चना छुड़ा के कोमल रखी है और आधा थोड़ा सा ऐसे रह गया था तो उसको भी मैं छुड़ा लेती हूँ। और इस वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक कमेंट कीजिएगा, बताइएगा कैसा लगा। राधे राधे।